स्वागता आपका अपने चैनल में डिपार्टमेंट फॉर प्रमोशन आफ इंडस्टी इंटर्नल ट्रेड डी पी आई टी मिनिस्ट्री आफ कॉमर्च अंड इंडस्टी की तरफ से जो है वह गौर्णमेंट इंटर्शिप का आई हुए यह एक इसका फॉर्म जो है वह आप इंटर्शिप में और इस इंटर्शिप में आपको से इंटर्शिपस में यहाँ निट आप इस दिपार्टमेंट में इस साल में दो बार में चल इंटर्शिप के फॉर्म में चान टेक्वा आते हैं देखें leaving लिखा वह ओन्लाइन पोल्टर ओन दीप इसल भी हैंस फोर्थ ओपन दूरिंग दा पीरिएट फ्रॉम फर्स्ट मार्च से 30 अपरेल के बीच ओपन होता है जिसे आप समर इंटर्शिप कह सकते और एक वन सप्टमबर से 31 अक्टूबर के बीच ओपन होता है जिसे आप विंट स्टमबर से 31 अक्टूबर के बीच होती है वह इंटर्शिप आप नवंबर से जन्वरी के बीच करते हैं जन्वरी के एंट पर सर्वर में अपने आप जिन्होंने सितमबर से अक्टूबर के बीच फॉर्म भरता उनका डेटा है डिलीट किया रहता मतलब साल में दो बार इसके फॉर्म उपते हैं फस्ट मार्स से 30 अपरेल और सितमबर से 31 अक्टूबर दो बार फॉर्म ओपन होते हैं इंटर्शिप का टाइम पीरियड होता है एक मन्त टू मन्त थ् सिक्स मन्त की हो सकती है अब जानते हैं कौन इसका फॉर्म फिल कर सकते हैं तो अगर आप यूजी पीजी मलब ग्रेजवेशन और पोस्ट गेजवेशन कर रहे हैं आप इंजीनरिंग मेनेजमेंट लॉओ एकनॉमिक या फाइनेस के स्टुडेंट हैं कंप्यूटर या फॉर्म फिल कर सकते हैं लेकिन सीट्स एवलेबल है कि नहीं यह उस समय डिपेंड होगा तो अगर आप इंजीनिंग मेनेजमेंट लॉओ एकनॉमिक फाइनेस कंप्यूटर लैब्रेरी मेनेजमेंट से ग्रेजवेशन या पोस्ट ग्रेजवेशन के स्टुडेंट हैं तो आप यह इंटर्शिब जो है वो कर सकते हैं कि पहले बता जिया पीरिड ऑफ इंटर्शिब जो है वो 1 मंत और मैक्समिम्म 3 मंत होगा अगर अगर प्रोजेक्ट बेहरे हैं यह six months भी इंक्रीस किया सकता है लेकिन maximum one से फ्रीमत बोला जा रहा है after completing the internship आपको जो एक experience certificate मिला दिया जाएगा जो अपनी internship complete नहीं किये करेगा उन्हें किसी भी तरह का कोई certificate नहीं हो जाएगा maximum 20 candidate select किये जाते हैं और stipend आपको 10,000 पर मत दिया जाएगा तो जैसे जैसे आपके internship complete होती जाएगी वैसे आपको stipend दिया जाएगा अब यहां पर लिखा है कि यह selection होगा कैसे तो यह selection जो वहां के department पर नहीं बढ़ा है आपका काम सिर्फ इतना है कि आप एक online mode में अपनी application को फिल कर देंगे विल बी completed at one place उसके बाद यह different जो इंटर्ट सेक्शन का एक department वहां रहेगी फिर वहां से जो उनके officers है वो अलग-अलग criteria से selection करेंगे यहां पर आदिके लिया हुआ है processing of the payment towards जब आपकी internship complete होगी तो आपको stipend भी दिया जाएगा request from the division section for internal belonging a particular discipline the database of the available application of that discipline will be provided to the concert division इस तरीके से the concert division head shall be responsible for ensuring the work program and output तो इस तरह से internship है तो इस फाइनली अगर आप graduation or post graduation student है तो आपको गौर्मेंट internship की बहुत अच्छी opportunity मिली हुई है आप इसको कर सकते है कर रहे हैं या कर चुके आप graduation तो apply कर सकते हैं इसमें आपको certificate और 10,000 stipend भी मिलेगा यह बहुत अच्छी opportunity है साल में दो बार इसका एक form आता है जिसे आप फिल कर सकते हैं इस पूरा यह जो आप PDF देख रहे हैं यह मेरे telegram channel पर है और साथी form का link भी मेरे telegram channel पर है और telegram channel का link जो है वो description box में है तो इस government इंडर्शिप का फैदा उठाइए और सिंपल सा सोटा सा form है जिसे आप फिल करके जो है वो online mode में dpiat को जो है वो सेंड कर सकते हैं तो इस इस दा लेटेस्ट अपडेट फर मोर अपडेट कीव वाचिंग सब्सक्राइब दे चैनल प्रस बैल आइकन जोएं टेलीग्राम चैनल थैंक यू वेरे मच